नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedy channel में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं दोस्तों आप लोगों को एक ऐसा डाइट प्लान देने वाला हूं जिसका जिक्र जो है मैं पहले भी कर चुका हूं और वो प्लान जो है वो मैंने पेड किया था, लेकिन आज मैं ये प्लान जो है वो फ्री कर रहा हूं। तो दोस्तों ये प्लान कुछ इस प्रकार था, हम लोगों ने बात की थी ये डाइट प्लान सिर्फ पुरुषों के लिए है, महिलाएं थोड़ा इंतजार करें। सावधानियां थी, आपको अपने घर में कोई भी आईना जो है वो नहीं रखना होगा। जिनके बाल जो हैं वो झड़ रहे हैं और काफ़ी मात्रा में झड़ चुके हैं तो उनको टेंशन होती है आईने के सामने आने से। सोमवार से शुरू करते हैं। सुबह छः बजे नहीं, अब आपको उठना है साढ़े पाँच बजे। अब सर्दियों का जो समय है, जो दौर है वो शुरू हो चुका है, तो आप लोग छः बजे उठ सकते हैं, लेकिन साढ़े पाँच बजे उठकर आप लोग जो है फ्रेश हो, होकर पाँच पैंतालीस, सुबह के पाँच पैंतालीस, जो कि बहुत ही अच्छी जो हवा है वो चलती है, आप लोगों को इतनी सर्दी नहीं लगेगी। वह आपके ऑर्गन्स के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। इस हवा में वो पोषक तत्व होते हैं जो बालों के विकास के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं और नए बाल उगाने यानी कि न्यू हेयर फॉलिकल्स लाने के जिम्मेदार होते हैं। योग शुरू करने से पहले आपको दो गिलास ताज़ा पानी पीना है या रात में रखा हुआ तांबे के बर्तन का पानी भी आप लोग पी सकते हैं। और ध्यान रखिए दोस्तों, सबसे अच्छा यही है, तांबे के बहुत सारे गुण हैं, तो आप वो पानी जो है में मिल जाते हैं, जिसके कारण आप लोगों को हर वो चीज़ जो है तांबा अच्छी ही देता है, कभी बुरी नहीं देता। तो आप लोग तांबे के बर्तनों का इस्तेमाल ज़्यादा अपने घरों में करें, सुंदर बर्तन आते हैं, इस्तेमाल में ले सकते हैं। इसके बाद आपको फ्रेश होना है। उसके बाद में पाँच पैंतालीस पे आपको शुरू करना है योगासन। इसमें आपको पैंतालीस मिनट तक इन योगासनों का इस्तेमाल करना है जो आप लोगों के बालों और मस्तिष्क के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अनुलोम विलोम प्राणायाम, भस्त्रिका, उत्तान पादासन और सर्वांगासन। अगर आप लोगों को ये नहीं पता है तो आप लोग मेरे वीडियो चैनल में जाकर देख सकते हैं, मैंने इन सभी को बता रखा है। तो बात करते हैं अब छः पैंतालीस की। छः पैंतालीस से लेकर साढ़े सात बजे तक आप लोगों को कुछ नहीं करना है, क्योंकि आप लोगों ने अभी अभी वार्म अप किया है योगासन करके। तो सुबह की रोशनी जो है ताज़ा जो है वो लीजिए, विटामिन डी जो है उसमें मिलता ही है आप लोगों को। आप लोगों की बोन्स जो है वो मजबूत होती है और आप लोगों को कभी भी ऑस्टियोपोरोसिस या गठिया बाय जो रोग है वो नहीं होता। साढ़े सात बजे आपको एक गिलास मौसम्बी का जूस पीना है, जो आप शरीर के टॉक्सिन्स को मतलब फिल्टर करने के लिए आप लोगों को साढ़े सात बजे जो है वो मौसम्बी का जूस इसीलिए पीना होता है ताकि आप लोगों के लीवर जो है वो हेल्दी काम कर सके, आप लोगों के गट्स के जो बैक्टीरियाज हैं वो हेल्दी बैक्टीरिया बन सकें, बुरे बैक्टीरिया को निकाल सकें। उसके बाद चार भीगी हुई बादाम और चार अखरोट गिरी को खाना है। इससे आप लोगों को विटामिन ई मिलेगा और ओमेगा थ्री मिलेगा, जो कि आप लोगों के बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस पर आप लोग आधा गिलास गाय का दूध पी सकते हैं। गाय का दूध इसलिए होता है क्योंकि वह दिमाग की शक्ति को बढ़ाता है, हल्का होता है और उसमें पोषक तत्व भी बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं। तो अगर कोई नुकसान भी हो जाता है किसी कारणवश तो आप लोगों को वो रिकवर करता है, वो चीज़ जो है वो उसको हैंडल करता है।
आठ बजकर पंद्रह मिनट पर अब आपको दो गिलास पानी पीना है और उसके पाँच मिनट बाद आपको नहाना है। नहाने में आपको बायोटीन प्लस dht ब्लॉकर शैम्पू का इस्तेमाल करना है। मैं ये चीज़ जो है आप लोगों को अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि आप लोगों को कौन सा dht ब्लॉकर शैम्पू यूज़ में लेना है और कौन से बायोटिन जो है शैम्पू का इस्तेमाल आप लोग करना है। शैम्पू को इस्तेमाल करने की विधि इस प्रकार है दोस्तों, आपको इस शैम्पू को अपनी स्कैल्प पर रगड़ना है और दो मिनट तक लगा कर रखना है। ध्यान रखिए दोस्तों, आप लोगों को सप्ताह में, मैं ये सोमवार का ही डाइट प्लान आप लोगों को दे रहा हूँ, सोमवार को आप लोगों को ये चीज़ करनी है। बाइट जो dht ब्लॉकर शैम्पू जिसकी मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों, उसको स्कैल्प में इसलिए रगड़ना है क्योंकि आप लोगों का जो dht आप लोगों की स्कैल्प में जमा हो चुका है वो कैसे न कैसे डाइल्यूट फॉर्म में बदल कर जो बाथरूम के जरिए जो है, सॉरी टॉयलेट के जरिए या कैसे भी मूत्राशय के जरिए जो है बाहर निकल सके, तो रखना है। इसके बाद आपका सिर जो है साधारण पानी के साथ धो लें। नहाने के बाद आपको अपने सिर को तौलिए से ढकना है, तौलिए को रगड़ना नहीं है। इसके बाद में बात करते हैं, जब सिर हल्का सूख जाए तब आपको जोजोबा का एसेंशियल ऑयल की दो बूंद नारियल के तेल या आधा चम्मच में मिलाकर सिर की स्कैल्प पर लगा लेना है। ध्यान रखिए दोस्तों, जोजोबा का जो तेल होता है वो डेली यूजेस में आप लोग काम में ले सकते हैं, जो बहुत ही ज़रूरी होता है। नारियल का तेल जो है वो आप लोगों के बालों के विकास के लिए, स्कैल्प को प्रोटेक्ट रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो आधा चम्मच में मिलाकर सिर की स्कैल्प पर लगा सकते हैं। नौ बजे अब आपको एक कटोरी दाल, मूंग की दाल जिसको हम लोग बोलते हैं, सिर्फ उबली हुई, उसमें आपको सिर्फ सेंधा नमक मिलाकर लेना है। इसमें आपको कुछ भी नहीं लेना होगा, न तो लाल मिर्च और न ही सफ़ेद वाला नमक। ध्यान रखिए दोस्तों, अगर आप लोग ये आहार सेलेक्ट करते हैं तो आप लोगों का शरीर जो है वो बचपन की तरह है, जैसे कि जहाँ से मेलानिन जो है वो बनना शुरू होता है, जहाँ से फॉलिकल्स जो है वो बनना शुरू होते हैं, वो दोबारा से अपने आप को रिकवर करने की कोशिश करता है। जो चीज़ें डैमेज हो चुकी हैं उसको वो रिकवर करने की कोशिश करता है। तो ये सारी चीज़ें जो है मैंने बनाई हैं आप लोगों के लिए। साढ़े नौ बजे इस समय पर आपको दही की एक कटोरी का को पीना है। दही में वो सारे विटामिन, मिनरल्स और प्रोटीन्स होते हैं जो आप लोगों को बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो दही तो आप लोगों को शामिल करना ही होगा। इसके साथ आपको कुछ भी नहीं लेना है। दही पीने के बाद आपको एक बायोटीन की टैबलेट लेनी है जो नेचुरल होनी चाहिए। वो भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को बता दूंगा कि कौन सी आप लोगों को बायोटीन टैबलेट्स खानी है। दस बजे अब आपको एक कटोरी ओट्स खाने हैं जो कि हेल्दी हैं। साढ़े दस बजे एक चम्मच पम्पकिन सीड्स के तेल की चम आपको लेनी ही होगी, क्योंकि आप लोगों को जिंक जो है बाहर से नहीं मिलता, इसीलिए पम्पकिन सीड्स आप लोगों को लेने होंगे, कद्दू के बीज। ये भी मैं बता दूंगा कि आप लोग कहाँ से खरीदें। इस समय पर आपको एक कटोरी कच्चे खीरे की खानी है।
इसमें आप लोगों का शरीर जो है हाइड्रेट नहीं होगा, डिहाइड्रेशन, जो पानी की जो पूर्ति है वो आप लोगों को बनती रहेगी खीरे से। अब आपको एक चम्मच आंवला चूर्ण, एक चम्मच चिया सीड्स पानी के साथ लेने हैं। बारह बजे अब आपको एक सेब खाना है। एक बजे यह है आपके खाने का समय। इसमें आप लोग दो रोटी गाय का घी लगा हुआ और सब्जी में पत्तेदार सब्जी होनी चाहिए, जैसे पालक है, मेथी है, चिलवा है, भिंडी है इत्यादि, ये आप लोग खा सकते हैं। आलू की सब्जी जो है वो एक बार अवॉइड ही कर दें। एक महीने तक अगर आप लोग मेरे ये डाइट प्लान इस्तेमाल में लेते हैं तो मैं गारंटी लेता हूं कि आप लोगों के बाल हेल्दी होंगे, झड़ना बिल्कुल बंद हो जाएंगे। अब आपको कुछ देर तक टहल कर सो जाइए, कम से कम आपको तीन घंटे सोना है। चार बजे अब जब आप सोकर उठें तब आपको दो गिलास पानी पीना है। उसके बाद आपको एक प्याली ग्रीन टी की इस्तेमाल में लेनी है। सावधानी, बाहर जब भी जाएं तब सर पर कैप लगाकर जाएं। यदि तेज धूप है तब, यदि नहीं है तब कोई जरूरी नहीं है। साढ़े पाँच बजे ये आपको प्राणायाम करने का समय है। आपको सुबह वाले प्राणायाम को दोहराना होगा, जिसमें आप लोगों के पास है अनुलोम विलोम प्राणायाम, भस्त्रिका, उत्तान पादासन और सर्वांगासन। और पाँच मिनट का बालायाम जरूर कर लें, अपने नाखूनों को रगड़ लें। किसी, आ, किसी के बाल आ जाते हैं बालायाम से और किसी के नहीं आते हैं, वो उनकी स्कैल्प के ऊपर, उनकी नसों के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि उनका जो पेपिला है वो कितना एक्टिव रहता है बालायाम से। अब बात करते हैं साढ़े सात बजे की। अब आपको एक कटोरी दाल जो सुबह खाई थी वही, उसके साथ एक रोटी और एक कटोरी सलाद, जिसमें आपके पास होने चाहिए टमाटर, एक हरी मिर्च, खीरा, प्याज, नींबू। अगर आप लोग जो है हार्ट बर्न के शिकारी हैं, मतलब कहने का मतलब है अगर आप लोगों को खट्टी डकारें या हार्ट बर्न की समस्या है तो हरी मिर्च जो है वो अवॉइड कर दें। नौ बजे एक गिलास हल्का गुनगुना पानी पीकर सो जाइए। दूसरे दिन के लिए आप लोग इंतजार कीजिए, मैं ऐसे ही आप लोगों को वीडियो जो है बना कर देता रहूँगा। मंगलवार की वीडियो के लिए इंतजार करें। तो दोस्तों आप लोग अपनाइए इस डाइट प्लान को और मज़े लीजिए आप लोग हेल्दी बालों के साथ, घने घने बालों के साथ। धन्यवाद।